दोस्तों, वैसे तो हमारी most of journeys well planned होती है, यानी कि हमें पता होता है कि हम कहाँ से रवाना होंगे और कहाँ पहुँचेंगे, चाहे हम बाय एयर जाएँ, चाहे बाय ट्रेन जाएँ, चाहे बाय बस जाएँ। लेकिन सोचिए एक ऐसी जर्नी जिसमें आपसे रवाना हुए और आप कहाँ आपका डेस्टिनेशन आपको नहीं पता, जहाँ हवा ले जाए, जहाँ हवा की दिशा हो हम वहाँ चले जाएँ। इस टाइप की रैंडम जर्नी को यदि आप इंजॉय करना चाहते हैं तो हॉट एयर बलून आपके लिए बिल्कुल राइट चॉइस है। वैसे देखा जाए तो हॉट एयर बलून बड़ा इम्प्रैक्टिकल इक्विपमेंट है, क्योंकि इसमें आपका कंट्रोल आपके हाथ में नहीं होता। जहाँ हवा जाएगी वहाँ हम बहते चले जाएंगे। और यदि आप इस मेंटल पीस को महसूस करना चाहते हैं और इसको एंजॉय करना चाहते हैं तो ये चीज़ आपके लिए बहुत अच्छी है। लेकिन आज का हमारा प्रश्न ये है कि आखिर हॉट एयर बलून काम कैसे करते हैं, किस तरीके से ऊपर जाते हैं, इतनी ऊंचाई तक जाते हैं, और यदि हम एक बार ऊंचाई पर पहुंच गए हैं तो हम नीचे कैसे उतरेंगे। इन सभी चीज़ों को आज की इस वीडियो में हमने फ्रेम किया है। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Knowledge Kingdom. चलिए दोस्तों, डिस्कस करते हैं कि किस तरीके से हॉट एयर बलून ऊपर जाते हैं और आखिर वह क्या mechanism है जिससे थ्रू हम आसानी से कंट्रोल करके इसको नीचे ला सकते हैं। इसको डिस्कस करने से पहले हम एक साइंस के बहुत बेसिक से प्रिंसिपल को डिस्कस करते हैं, जिसमें ये साफ बता रखा है कि हॉट एयर बलून जो काम करता है वो हवा के सिद्धांत पे काम करता है, यानी कि गर्म हवा जो है हमेशा ऊपर की तरफ होती है और जो ठंडी हवा है वो नीचे की तरफ होती है। यानी किसी भी जगह अगर गर्म हवा है तो हमेशा वह वातावरण में ऊपर की तरफ रहेगी और ठंडी हवा नीचे रहेगी, क्योंकि इसके डेंसिटी में फ़र्क होता है। डेंसिटी यानी घनत्व, कोल्ड एयर का डेंसिटी ज़्यादा होता है, हॉट एयर की डेंसिटी कम होती है, इसलिए ये ऊपर की तरफ रहती है। इस चीज़ को अच्छे से समझने के लिए हमारे पास यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट है। आप कोई भी बड़ी पॉलीथीन लीजिए और उसमें वायर लगाकर इस तरीके से क्रॉस वायर लगाकर इसमें एक मोम लगा कोई भी पेपर लगा दीजिए। हमने यहाँ पे क्रॉस आप देख सकते हैं इस वीडियो में लगाया हुआ है, और इस आपको इसको जलाना है। इस पॉलीथीन के अंदर, जो बड़ी पॉलीथीन है, इसके अंदर आपने इसको जलाया है तो अंदर की जो हवा है वो गर्म होनी शुरू हो जाएगी। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि गर्म हवा हमेशा ऊपर की तरफ बढ़ती है और ठंडी हवा नीचे जाती है। थोड़ी देर में आप पाएंगे कि गर्म हवा जो इस पॉलीथीन के अंदर बन रही है, पॉली बैग में बन रही है, वो धीरे धीरे से ऊपर ले जाएगी। और ये वही सिद्धांत है जो हमारे बड़े हॉट एयर बलून को पे लागू होता है। इस तरीके से हमारा हॉट एयर बलून ऊपर की तरफ जाता है। अब हम डिस्कस करते हैं इसके स्ट्रक्चर को। स्ट्रक्चर सिर्फ सिंपली तीन पार्ट में डिवाइड है, नीचे का हिस्सा, बीच की स्कर्ट और ऊपर का एनवेलप। ये बड़ा इस वाला पार्ट को पहले हम डिस्कस करते हैं नीचे वाला पार्ट। नीचे वाला जो पार्ट है ये है विकर बास्केट, जिसमें सारे लोग बैठते हैं और इसमें प्रोपेन के सिलेंडर रखे हुए होते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे सिलेंडर हैं, ये प्रोपेन टैंक्स के। प्रोपेन गैस को लिक्विड फॉर्म में कंप्रेस करके यहाँ पर इसमें रखा जाता है और ट्यूबिंग्स के साथ में यहाँ पर बर्नर है। ये बर्नर जो ऑपरेटर होता है इसको चलाता है, जो इस हवा को गर्म करता है। जिस तरीके से गैस हम गर्म करते हैं उस तरीके से यहाँ बर्नर जो होता है वो यहाँ पे इस हवा को गर्म करता है। तो नीचे वाला जो पार्ट हो गया, बीच वाला जो पार्ट है वो स्कर्ट है।
यानी कि ये ये जो मटेरियल है वो ज्वलनशील नहीं होता। यदि आग इसके आसपास चलती भी है तो भी इसमें आग नहीं लगती है, तो ये इन्फ्लेमेबल नहीं होता है, आसानी से आग नहीं पकड़ता। तीसरा जो पार्ट होता है वो होता है एनवेलप। एनवेलप का मतलब यह है, ये पूरा नायलॉन का बना होता है और वेल स्टिच होता है, कहीं पे भी इस पर आपको लीकेज नहीं मिलेगा और बहुत मजबूत कपड़ा होता है, क्योंकि इतनी सारी गर्म हवा को संभाल के रखना इस ऊंचाई पर, आप समझ सकते हैं कि किस टाइप का मटेरियल ये होगा। इस जितना भी जो स्टिचिंग होती है, जो लाइनिंग्स आप देख रहे हैं, इनको हम इस एक सेक्शन को हम गोर कहते हैं। ये सारे गोर्स बने हुए हैं, ये लंबी लंबी लाइनिंग्स आप देखते हैं, और इसके बीच बीच में जो पैनल्स हैं, ये गोर जो होते हैं इसके पूरी जो है टोनिसिटी को मेंटेन रखते हैं। और ऊपर एक ओपनेबल ढक्कन जैसा आप देख सकते हैं, ये ढक्कन इस प्रकार का होता है कि यहाँ से यदि ऑपरेटर इसे रस्सी से खींचे तो ढक्कन ऊपर से खुल सकता है, बंद हो सकता है, खुल सकता है, बंद सकता है। ये इस पैराशूट को ऊपर लाने और नीचे लाने में काम आता है। आगे हम डिस्कस करने वाले कि आखिर kaise kam karta hai. तो बेसिक कुछ स्ट्रक्चर है जो आपने समझ लिया। अब यदि आप इस तरफ देखें तो आप एक सिंपल चीज़ को देख पा रहे हैं कि यदि हम लंबाई एक, एक हवा का एक टुकड़ा लें जिसमें लंबाई जो है एक फुट है और चौड़ाई जो है एक फुट, यानी कि वन क्यूबिक फुट का यदि हम एक वेट करें हवा का, तो वहाँ पे हमें मिलता है 28 ग्राम, यानी कि एक क्यूबिक फुट हवा का जो वजन होता है वो 28 ग्राम होता है। और यदि हम इस हवा को 100 डिग्री फ़ारेनहाइट पर गर्म करते हैं, अंदर जितनी भी हवा है, तो इसको करीब करीब इसका वजन 7 ग्राम लेस हो जाएगा, कम हो जाएगा। जितनी भी हवा यदि हमने 100 फ़ारेनहाइट पे इसको गर्म कर दिया तो जितना भी इसका वजन है वो 7 ग्राम प्रति क्यूबिक फीट के हिसाब से कम हो जाएगा। अब यानी कि करीब करीब 450 किलो इस पूरे पैराशूट का वजन हमने मान लिया 450 किलो है, तो इसके अंदर कम से कम हमें पैंसठ हजार क्यूबिक फीट गर्म हवा की ज़रूरत होती है ताकि आसानी से लिफ्ट हो सके, और ये बड़ी आसानी से इसमें किया जा सकता है यदि हम इस हवा को तेज़ी से गर्म करना शुरू करें तो। इसकी जो अलग-अलग पार्ट्स हैं एक बार और डिस्कस कर लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये प्रोपेन के सिलेंडर्स हैं जो इसमें ये विकर बास्केट है, आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी दो या तीन लोग अलग-अलग टाइप की विकर बास्केट आती है। ये मटीरियल बड़ा ही सॉफ्ट इस टाइप का होता है जिसमें जर्क नहीं लगते हैं। यहाँ ये बर्नर है जिसमें से फ्लेम्स निकलती है और इसको गर्म करती है। सेकंड पार्ट हमने डिस्कस किया था स्कर्ट। ये बिल्कुल आसानी से जलने वाला मटेरियल नहीं होता है, आग इसके बीचों बीच होती है फिर भी कभी आग नहीं पकड़ता। इस टाइप का मटेरियल बनाया जाता है, बड़ा ही मजबूत होता है क्योंकि पूरे ये गोर जितने भी पूरा नायलॉन का मटेरियल है उसको संभाले रखता है और इसके कंट्रोल के साथ स्कर्ट का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है जिसमें जो पूरी चीज़ को होल्ड किए हुए है। तो दूसरा पार्ट हमारा स्कर्ट है। थर्ड हमारा एनवलप, ये आप देख सकते हैं हमने डिस्कस किया था गोर्स जो इसमें बने हुए हैं अलग अलग टाइप के जो होते हैं एनवलप होते हैं जो पूरे इस चीज़ को संभाले हुए होते हैं। ये ओपनेबल पार्ट है, मैंने आपको बताया था वॉल जो इस चीज़ को मैं आराम से हैंडल करता है। तो ये एनवलप जो पार्ट है आप डिस्कस कर चुके हैं। अब आगे बात करते हैं हम पैराशूट वॉल की। जैसा कि हमने मैं आपको डिस्कस पहले भी आपको डिस्कस किया था कि यहाँ पर एक ओपनेबल एक ढक्कन होता है जिसको हम पैराशूट वॉल कहते हैं। ये पैराशूट वॉल आप देख सकते हैं यहाँ इस, इस साइज़ का है। अगर हम एक्चुअल साइज़ देखें तो हमारी जो साइज़ होती है वो इतनी सी होती है। इस ढक्कन को खोला जा सकता है। अब सोचिए एक जो बलून है गर्म हवा से भरा हुआ है और यदि हमें अगर उसे नीचे उतारना है तो सिंपल क्या करना होगा, यदि हम उस ढक्कन को खोल दें तो बाहर से ठंडी हवा उसमें आनी शुरू होगी, ऊपर की हवा ठंडी हो जाएगी और धीरे धीरे जो हॉट एयर बलून है वो नीचे आना शुरू हो जाएगा। आप बिल्कुल ठीक समझ रहे हैं, ऐसे ही इसको पूरा कंट्रोल किया जाता है। नेक्स्ट, अब यदि हमें इधर से उधर कहीं मूव करना है तो हमारे पास क्या रास्ता है? देखिए हमारे पास ये है पायलटिंग अ बलून। कैसे हम इसको मैनेज करते हैं? पायलटिंग करने के लिए हमारे पास यहाँ प्रोपेन वॉल्व लगा हुआ होता है, यानी कि जिस तरीके से गैस का बर्नर होता है या कम ज़्यादा हम कर सकते हैं गैस को, उस तरीके से यहाँ प्रोपेन वॉल्व के थ्रू हम जितनी तेज़ी से उसके अंदर आग भेजेंगे उतनी तेज़ी से हवा गर्म होगी और उतनी ही तेज़ी से वह ऊपर जाएगा। तो यहाँ पर बेसिकली एक वाल्व लगा हुआ है जो जिस तेज़ी से स्पीड से हम इसमें हवा आग डालते हैं, हवा उतनी गर्म होती है और बलून को ऊपर ले जाती है। ठीक इसके विपरीत यदि हमें नीचे उतरना है तो हम ऊपर से ढक्कन को ओपन करते हैं, आग कम करते हैं, धीरे धीरे बलून नीचे आना शुरू होता है। अब यहाँ पर एक वैलिड प्रश्न आता है, या ऊपर नीचे तो हम कर लेंगे लेकिन लेफ्ट राइट कैसे करेंगे? यदि अगर हमें हॉरिजॉन्टली वो मूव करना है, वर्टिकली नहीं करना है, तो क्या करेंगे? यह एक बहुत जो है ये टैक्टफुल मामला है और बहुत कम ऐसे पायलट होते हैं जो इसको अच्छे से ढंग से चला सकते हैं, क्योंकि इसमें ऊपर डाउन करने के साथ साथ में हर जगह पर हमारे वायुमंडल में अलग अलग लेयर्स होती है एनवायरनमेंट में। तो जहां जिस लेयर में अगर लेफ्ट साइड में बह रही है, राइट साइड में बह रही है, तो हवा के फ्लो को पहचानते हुए हमें अप डाउन करना पड़ता है। और एक टैक्टफुल और एक एक्सपीरियंस जो पायलट है वही इसको अच्छे से कर सकते हैं, अदरवाइज नए पायलट इस चीज़ को अच्छे से समझ नहीं पाते हैं। तो लेफ्ट और राइट और इधर मूव करने के लिए पायलट का एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है। ऊपर ऊपर नीचे अलग अलग हवा के फ्लो के हिसाब से इसको हम चला सकते हैं। अब किस तरीके से इसको लॉन्च किया जाता है और कैसे इसको लैंड किया जाता है। लॉन्चिंग की यदि बात करें तो सबसे पहले हमें हवा का जो रुख देखना पड़ता है। हम सिंपल हीलियम गैस से भरा एक बलून हम लेते हैं और हम चेक करते हैं कि हवा किस तरफ चल रही है और उसके बाद ही उस पूरी जर्नी को प्लान किया जाता है। उसके बाद पूरे इसको इंस्टॉल करने के बाद में अब इसमें गर्म हवा डालनी शुरू की जाती है। जैसे जैसे इसमें गर्म हवा जाती है, यहाँ पर जो है इस तरीके से चलना शुरू होता है। अब आप देखें यहाँ पर एक बता रखा सिंपल सा डेमोन्स्ट्रेशन है। हमने इस पूरे बलून के अंदर हवा, गर्म हवा भर दी और अब ये हॉट एयर बलून ऊपर जाना शुरू हो गया है। आप देख सकते हैं बड़ी आसानी से इसमें लोग बैठे हुए हैं, बड़ी ऊपर से आ रहा, आसानी से ऊपर की तरफ जा रहा है। जैसे जैसे हवा बढ़ती जाएगी उसका वो जो घनत्व है वो कम होता जाएगा, हॉट एयर इसे ऊपर और ऊपर और और ऊपर लेती जाएगी। तो इसमें बड़ी आसानी से बैठ के घूमा जा सकता है। अब ऊपर तो पहुँच गए, हमने पूरी जर्नी इंजॉय कर ली है। अब उतरेंगे कैसे? उतरने के लिए सिंपल सी बात है, हम हॉट एयर बलून के ऊपर का जो वॉल है, पैराशूट वॉल, उसको हम लूज कर देते हैं। बाहर से ठंडी हवा इसमें आनी शुरू होती है। ऐसा बैलेंस कंट्रोल रखते हैं कि एकदम से ये ढप से नीचे ना गिरे, और जैसे ही ठंडी हवा इस बलून में आनी शुरू होती है, धीरे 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 ये कंट्रोल सिचुएशन में ज़मीन की तरफ आना शुरू होता है और बड़ी आसानी से ये लैंड कर जाता है। तो दोनों ही सिचुएशन बड़ी कंट्रोलेबल है, बस हमारे पास इसकी दिशा नहीं होती कि हमें कहाँ ले जाना है, और बड़े ही आराम से आप इसको उतार सकते हैं।
दोस्तों, मैं आशा करता हूं ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और यदि वीडियो आपको वाकई पसंद आया है तो इस चैनल Knowledge Kingdom को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाले और भी रोचक वीडियो के अपडेट समय-समय पर अपने मोबाइल पर मैसेज के रूप में मिलते रहें और आप इसी तरीके से हमसे जुड़े रहें। Thank you so much, thanks for watching this video, thank you.